हेलो फ्रेंज तो स्वागत है आपका हमारे चैनल सूप अप टॉप टॉप टेन में क्या आपको क्रिकेट के बारे में दस ऐसी दिलचस्थ पाते पता हैं तो आएए चलते हैं इसके बारे में जानते हैं सबसे पहले नंबर पर आता है वह साहिद अफृत हुए सचंक बना था सबसे 03 सक्तु शोच नाटी-शोच में स्री लंका और पांता के भीश खेला गया गया मैंच जिसंब साहिद अफृत है ने क्रिकेट का सबसे 03 सक्ता लगाय था जिसे आज तक कोई Kügg क्रिकेट प्रूम भूल नहीं पाता है लेकिन कि आपको पता है कि इस मैस में साहिद अफृति अफ्रीदी ने क्रिकेट की भगवान कहा जाने वारे सचेंत अंधर करके बल्ले का इस्तेमाल किया था तो सेकेंड नमबर पे आता है वो है टेश्ट मैज क्रिकेट की पहले गेट पर शक्का मानने वाले एक मात्र बल्ले बाज है क्रिस केल जी हाँ क्रिस केल को T20 का बासा क्यों कहा जाता है क्रिस केल अब तक 318 T20 मैशन में 801 शक्के लगा चुके हैं जो तीसरे नमबर पे आता है वो है अबास अली बेग एक टेस्ट मैस्ट के दोरान चूमा जाने वाला पहला भारती क्रिकेटर था। 1995 में मेलबॉर्ण स्टेडियों में अस्ट्रेलिया के खिलाब तीसरे टेस्ट मैस्ट में अबास अली बेग ने अपने पचास संग पूरे कर ले थे तब भी उत्तर स्टेंड ने अबास अली को बढ़ाय देने के लिए एक लड़की दोड़ी चलिया आई और बेग को चूम ल टेस्ट मैस्ट के सबसे पुराने टीम और इंग्लैंड के बीच हुआ था इसमें इंग्लैंड के गेदबास जीम लेकर ने अकेले कर दिया था आस्ट्रेलिया को तहस नहस और जो छट्वे नंबर पर आता है वह क्रिकेट का पहला टेस्ट मैस 15 मार्च 1887 को मेलबॉर्ण मे आस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेला गया था जिसमें आस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को 45 रनों से हराया था साथ वां वेस्ट इंडिस क्रिकेट प्लेयर लैसलाई हैल्टन एक मात्र ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्नी मर्डर के अपराद में फासी परचड़ाय गया आठवां स्री लंका के महिला जैवर्द ने एक मात्र ऐसे बल्लेबाद हैं जिन्होंने विस्ट फुक अप के सेमी फाइनल और फाइनल दोनों में सतक लगाए हैं नौवां क्रिकेट के दुनिया में टेस्ट मैच की एक पारी में सक्से ज़्यादा रन बरानने वाले अटूट रिकार्ड वेस्ट इंडिस के ब्रायन लारा चारसो रन के नाम है दस्वां सौरव गांगुलीक एक मात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने वन्डे में लगाता चार बार मैन आप दो मैच आवार्ड जीते हैं तो ये रहा क्रिकेट के बारे में तस दिस दस पाते हैं तो कैसा लगा ये वीडियो अगर ये आपको वीडियो पसंद आता है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए हमारे वीडियो को लाइक करिए और फ्रेंड को सेयर करना ना बोलें तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तक तक के लिए धन्यवाद